Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों को बताएंगे कि दिवाली से पहले एक ऐसा कौन सा व्रत होता है जो आप लोगों को ज़रूर करना चाहिए। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। दिवाली पर हम लक्ष्मी पूजन सही तरीके से तो करते हैं जिससे कि हमारे धन में वृद्धि हो, हमारे पास पैसा आए, लेकिन आप लोगों को यह जानकर हैरानी होगी कि दिवाली में एक व्रत ऐसा भी होता है जिसको रखने से आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करते हैं। यह व्रत रामा एकादशी का व्रत होता है। यह व्रत कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी को किया जाता है। इस साल यह व्रत 11 नवंबर के दिन रामा एकादशी के व्रत के रूप में किया जाएगा। रामा एकादशी पर लक्ष्मी माता के साथ भगवान विष्णु की भी पूजा पाठ करने का विधान दिया गया है, जिससे कि धन वर्षा तो होती ही है, साथ ही शुभ लाभ की भी प्राप्ति होती है। इस व्रत के साथ ही भगवान विष्णु की पूजा के साथ धन की देवी माता लक्ष्मी की पूजा करने का भी शुभ संयोग माना गया है। रामा एकादशी पर भगवान विष्णु जी के साथ लक्ष्मी माता का पूजन आप इसलिए करें क्योंकि लक्ष्मी माँ ही एक ऐसी माँ मानी जाती हैं जो कि आपको धन दौलत दे सकती हैं। साथ ही कहा जाता है कि विष्णु भगवान जी को लक्ष्मी जी का नाम अति प्रिय है, इसलिए रामा एकादशी का व्रत आप अवश्य ही करें। रामा एकादशी वाले दिन आप सुबह उठ के निवृत्त होके भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को फल, फूल, धूप, अगरबत्ती इन चीज़ों से आप लोग उनकी पूजा करें, उनको भोग लगाएं, दान दक्षिणा करें। साथ ही इस दौरान तुलसी जी को आप अर्घ अवश्य दें, उनकी पूजा पाठ भी अवश्य ही करें। इस व्रत में व्रत कथा भी पढ़ी जाती है। साथ ही इस दिन सुंदरकांड, भजन व गीता का पाठ भी किया जाता है, जिससे सभी पापों का नाश होता है। हम आप लोगों को यह भी बताना चाहते हैं कि रामा एकादशी वाले दिन आप लोग भजन कीर्तन तो करें ही, साथ में भगवान शिव की भी पूजा पाठ अवश्य ही करें, क्योंकि सुबह सुबह जाके अगर आप लोग भगवान भोलेनाथ के मंदिर में शिवलिंग को जल भी चढ़ाते हैं तो उससे आप लोगों को मन की शांति भी अवश्य ही मिलेगी। आप लोगों को हम यह भी बताना चाहते हैं कि रामा एकादशी का शुभ मुहूर्त किस प्रकार रहेगा, तो आइए जानते हैं। रामा एकादशी की तिथि आरंभ हो रही है 11 नवंबर 2020 की सुबह तीन बज के बाईस मिनट पे और एकादशी तिथि की समाप्ति हो रही है 12 नवंबर की रात बारह बज के चालीस मिनट पे। एकादशी व्रत पारण तिथि की बात करें तो वह 12 नवंबर की सुबह छः बज के बयालीस मिनट से आठ बज के इक्यावन मिनट तक का रहेगा और द्वादशी तिथि समाप्ति रात साढ़े नौ बजे होगी।
आप लोग यह भी जानिए कि रामा एकादशी के दिन आप लोग क्या-क्या कार्य करें और क्या-क्या कार्य नहीं करें। तो एकादशी के दिन व्रत का संकल्प लें, सुबह स्नान करके निवृत्त होके भगवान विष्णु की पूजा करें, माता लक्ष्मी की पूजा करें, भगवान विष्णु को धूप, तुलसी के पत्ते, दीपक, नैवेद्य यानी प्रसाद, फूल, फल आदि दक्षिणा चढ़ाएं। रात्रि में भक्ति गायन करें, भजन कीर्तन जागरण करें। अगले दिन द्वादशी के दिन ब्राह्मणों को या जरूरतमंदों को भोजन अवश्य खिलाएं और अपनी श्रद्धा अनुसार जितना आप कर सकते हैं उतना उनको दान अवश्य दें। रामा एकादशी के व्रत के नियम की बात करें तो कांसे के बर्तन में आप खाना ना खाएं, नॉनवेज, मसूर की दाल, मांस मदिरा, चने, कोदे की सब्जी और शहद का सेवन नहीं करें, काम वासना नहीं करें, व्रत वाले दिन जुआ ना खेलें, पान व तंबाकू का सेवन आप बिल्कुल भी ना करें। जो लोग एकादशी का व्रत रख रहे हैं वह लोग इस बात पे बिल्कुल ध्यान दें कि वह उस दिन चावल नहीं खाएं और जो लोग व्रत नहीं भी रख रहे हैं वह लोग भी इस बात का ध्यान अवश्य दें कि इस दिन चावल बिल्कुल भी ना खाएं, इसका सेवन आप नहीं करें, क्योंकि ऐसा हमारे पुराणों के अनुसार बताया गया है। रामा एकादशी एक बहुत ही दिवाली वाले समय काल में बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार माना जाता है। इस दिन आप लोग अगर ऐसा करते हैं जैसा हमने आपको वीडियो में बताया तो आप लोगों को अवश्य ही धन प्राप्ति होगी। अब अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।